पूरे गांव के। एक बार मुझे याद आ रहा है, औपचारिक कथा हुई थी, औपचारिक अनौपचारिक मानी बिना कोई तैयारी के। बस मैं यहीं पर था और शिवरात्रि आ गई। शिवरात्रि आई तो जो हनुमान जी का मंदिर है, जब हम निकलते हैं पड़ता है, और वहीं पर शिवरात्रि को कथा चली। और कथा महाराज जब शुरू हुई तो फिर पता नहीं दो बजे के तीन बजे कथा चलती रही और लोग बैठे ही रहे, कोई हिला नहीं। यहाँ के लोगों को याद नहीं होगी ये बात, मुझे याद है, मेरे मेरी लिस्ट में बुक में लिखी हुई है। इसलिए तो कहने का तात्पर्य ये कि भारा ही निरंतर हो ही न पूरे कथा, कथा से भगवान मिल जाते हैं। क्योंकि नवधा भक्ति में भी सबसे पहली भक्ति क्या है? प्रथम भगत संतन कर संगा, दूसर रति मम कथा प्रसंगा। जो श्रीमद् भागवत में नवधा भक्ति है उसमें से पहली भक्ति क्या है? श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम। सबसे पहली भक्ति भगवान की कथा श्रवण करना है। तो भक्ति भी प्रथम यही है। और भगवान को अपने दिल में उतारना चाहते हो तो भी आपको कथा श्रवण करना चाहिए। दक्षिण भारत की एक कथा आती है कि वहां पर के राजा ने एक बहुत बड़ा कथा का आयोजन कराया। वो कथा में बैठे हुए थे और इतने भाव में श्रोता थे कि पंडित जी ने कथा करते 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 वो सीता हरण की कथा आ गई और कहा कि रावण सीता जी को हरण करके ले गया। और सुनने वाले राजा मुकुंद इतने भाव में आ गए कि उसी बीच में उठ करके खड़े हो गए, कहा पंडित जी पंडित जी कथा बंद करो। श्रोता कहने लगे क्या हो गया इनको? कहा रावण की इतनी हिम्मत कि हमारी सीता जी को हरण करके ले गया, हम पहले लंका पर अटैक करेंगे और पहले सीता मैया को लेकर के वापस आएंगे, अब कथा आगे तब होगी, नहीं तो कथा अब आगे नहीं होगी। पंडित जी समझाते रहे, भैया ये त्रेता की बात है, कथा हर कुछ नहीं। महाराज शंखनाद करिया और पूरी की पूरी सेना तैयार हो गई। अब राजा की आज्ञा का पालन करना पड़े, क्या किसी मंत्री की हिम्मत नहीं कि जाकर के मना कर दें कि महाराज ये त्रेता का इतिहास आपको सुनाया जा रहा है और आप ये क्या कर रहे हैं कलयुग में आकर के। और उसके बाद में राजा ने एक शंखनाद किया, सारी सेना उनके पीछे दौड़ चल पड़ी। चलते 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 समुद्र का किनारा आ गया। सबसे आगे राजा का घोड़ा था और राजा के घोड़ा ने जो ही अपने घोड़ा रुक गया समुद्र के पानी को देख करके, और जो ही राजा ने अपने घोड़े को चाबुक मारा और घोड़े ने दोनों पांव उठाए, उसी बीच में मध्य समुद्र से भगवान श्री राम लक्ष्मण जानकी जी प्रकट हो गए। कहा राजा अंतर होए न पूरे तिनके ही तुम कहो अतिरूरे, लोचन चातक जिनकर राखे रहें दरस जलधर अभिलाषे। जो संत भगवान के दर्शन करने के लिए जिन्होंने अपने नेत्रों को चकोर बना रखा है, ऐसे लोगों के दिल में मेरे प्रभु आप निवास करना। बड़ी सुंदर सुंदर बातें बताई हैं माताएं, ध्यान होकर के सुने। वो कहते हैं कि भोजन को जो लोग ठाकुर जी को आरोग्य करके भोजन खाते हो उनके घर में निवास करना। प्रभु ही निवेदित भोजन करही। भोजन जब करो तो उसी के घर में भगवान रहते हैं जो लोग ठाकुर जी को भोग लगा करके भोजन करते हैं। इसलिए तुम्हें निवेदित भोजन करही। जब भी कोई नया वस्त्र नया आभूषण आए तो पहले ठाकुर जी के सामने रख दो कि ठाकुर जी आपको पहले समर्पित और उसके बाद उसको इस्तेमाल करो। ये जीवन जीने के विज्ञान।